लगातार हम इस खतरनाक और भीषण आग की घटना पर, हादसे पर बने हुए हैं। आपको सीधे लिए चलते हैं घटना स्थल पर, जहां आग की तस्वीरें सुनते हैं।
अभी मैं दस मिनट बात करता हूँ आपसे।
सर कैजुअलिटी हुई है, क्या कहेंगे सर पूरा?
अरे सर, मैं दस मिनट देख, देख लीजिए, दस दस मिनट देखने दो तो मेरे को बता दूँ।
सर, इस तरह की फैक्ट्री रेजिडेंशियल इलाके में चलती बहुत बड़ी समस्या है,
सर कोई मुआवजे की कोई मुआवजा? सर बड़ा बड़ा हादसा है, पैंतीस के
दस दस minute,
बड़ा हादसा है sir.
आसपास लोग मरे हैं sir.
it will take ten minutes, मैं थोड़ा असेस कर लेता हूँ, अभी मेरी बात हुई है सर, तो बता दूँ।
सर, फायर डिपार्टमेंट का कहना है कि उनको संख्या तक सही से नहीं बताएगी कि कितने यहाँ पर मजदूर फंसे हैं।
अरे भाई मैं आपको बता रहा हूँ ना, मुझे देखने तो दीजिए दस मिनट।
सर ठीक है, ठीक है, अंदर जाने जाने दो, जाने दो।
ठीक है सर, ठीक है।
तो आला अधिकारियों के पहुंचने का सिलसिला भी यहां पर शुरू हो चुका है और ऐसे में अभी तक भी कोई क्लैरिटी सामने नहीं आ सकी है कि इस पूरे हादसे में इसके पीछे आखिर वजह क्या रही और किस तरीके से इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन के ख़त्म होने के बाद में अब तक घायलों की तादाद सही तौर पर कितनी है, उनकी स्थिति कैसी है। अभी भी थोड़ा सा वक्त लग रहा है, लेकिन दाईं तरफ जो आप तस्वीर देख रहे हैं उससे आपको साफ अंदाज़ा लग रहा है कि लोग वहां पर किस खतरनाक स्थिति में, किस विकराल स्थिति में फंसे रहे होंगे जिस वक्त ये आग सुबह पाँच बजे के आसपास में लगी। क्योंकि बताया ऐसा गया कि ये करीब करीब 600 गज के का, की वो बिल्डिंग, वो इमारत है जिस फैक्ट्री में आग लगी, जहां पर पैकेजिंग का काम, गत्ता बनाने का काम होता था। एक इमारत में आग लगती है और उसके अगल बगल की जो दो फैक्ट्रियां थीं वो भी उसी की चपेट में आ गई। और दुखद बात यह रही कि मौतों का आंकड़ा इसलिए भी ज़्यादा बढ़ा, उन फैक्ट्रियों में भी वहां पर काम करने वाले लोग सोते थे। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि लोग सो रहे हों और अचानक ऐसा कोई हादसा हो जाए और निकलने का कोई रास्ता ना हो। हालांकि जो चश्मदीद हैं कुछ, वो ये भी बता रहे कि जब उनके पास में निकलने का रास्ता नहीं था तो उन्होंने खिड़कियां किसी तरीके से खोल करके बाहर लोगों को मदद के लिए पुकारना शुरू किया और फिर बाहर के लोगों ने वहां से टेलीफोन के माध्यम से फायर विभाग और Delhi पुलिस को इस बात की जानकारी दी। हालांकि शुरुआत में किसी भी हादसे के बारे में किसी को पूरे तौर पर कोई जानकारी नहीं हो पाती है, सिर्फ शुरुआती झलक और शुरुआती निगाह में जो चीज़ें सामने आती है और वही कुछ कहते हुए उसी अंदाज में Delhi पुलिस और फायर सर्विस के अधिकारी भी नजर आ रहे हैं। 35 लोगों की मौतों की पुष्टि तो की जा रही है, जो जानकारी आ पा रही है, मगर क्या ये आंकड़ा, ये तादाद और भी ज़्यादा बढ़ेगी, बढ़ने वाली है? फिलहाल इस बात का इंतज़ार है कि जानकारी क्या अस्पताल की तरफ से दी जा रही है, क्योंकि बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनका इलाज, जिनका उपचार Delhi के चार अस्पतालों में, राम मनोहर लोहिया सहित एलएनजेपी, हिंदूराव और सफदरजंग में इलाज जारी है इस बीच में भी। लेकिन जिस फैक्ट्री में आग लगी है वो फैक्ट्री बताया जा रहा है कि एक, एक शख्स की है, जहां पर ये गत्ता बनाने का काम, थैला बनाने का काम, बैग बनाने का काम हो रहा है। जैसा कि अब से थोड़ी देर पहले हमने आपको एक बयान सुनवाया था जो ये कह रहे थे कि हमारे भतीजे की ये फैक्ट्री है और अचानक जब आग लगी उनके तीन भतीजों में से दो का भी पता नहीं चल रहा और उन्होंने बताया कि वहां उस फैक्ट्री के अंदर भी आ, कर्मचारी हों या फिर मजदूर हों, काम करने वाले लोग हों, वर्कर्स हों, वो भी वहां पर सोते थे। इसीलिए अंदेशा इस बात का और ज़्यादा बढ़ रहा है कि क्या मौतों का आंकड़ा और ज़्यादा बढ़ेगा। हालांकि जिन लोगों के रेस्क्यू किए जाने की बात कही जा रही है, करीब करीब छप्पन से साठ लोगों को वहां से निकाला जा चुका है और ऐसे में मलबा हटाने का काम Delhi पुलिस ने एमसीडी को बुला करके वहां पर करने के लिए कहा है, ताकि क्या उन मलबों के नीचे भी कोई शख्स दबे हैं, इस बात को भी रीचेक किया जा सके, देखा जा सके। जिस तरीके से अलग-अलग तरह से अलग-अलग लोगों के माध्यम से जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक फैक्ट्री में देर रात काम करने के बाद में लोग उसी फैक्ट्री में सो रहे थे, यानी कि एक तरीके से इसी फैक्ट्री में वो लोग रहते भी थे, काम भी यहीं पर करते थे और फैक्ट्री में अपनी ड्यूटी ख़त्म करने के बाद में लोग वहीं पर सो भी जाया करते थे और जब दम घुटा तो फिर ये स्थिति पैदा हुई।